Let's do question no.7 of exercise 4b that is linear equation in two variables. Question no.7 is draw the graph of the equation 3x minus 2y equals to 4 and x plus y minus 3 equals to 0. Friends, ये देखिये, इन दोनों के graph plot करने है, तो इनके tables बना लेते है, गया गया x and गया y, इसको हम देखिये, x plus y equals to 3 भी लिख सकते है, आप plot करना है, tables, table बनाना है, right range, आप चाहें तो 3 points, आप चाहें तो 4 points भी लिख सकते हैं, Now, इसमें देखिये, अगर मैं यहाँ पर x की value 0 रखते है, तो 3 into 0 minus 2y equals to 4, तो ये क्या आगई? 0 minus 2y equals to 4, तो y की value कितनी आगई? 4, ये minus इधर चला गया, upon 2, 2, 2s are 4, that is minus 2y, तो x 0 रखने पे, y की value minus 2y, right range? अगर हम x की value 1 रखेंगे, तो वो upon में आ जाएगी, तो वो नहीं रख सकते हैं, अगर x की value 2 रखेंगे, तो कितनी आएगी? ये देखते हैं, 2, 3 is a 6 हो जाएगी? yes, आ सकती है, तो देखें, 3 की value, x की value 2 रखेंगे, यहाँ पे 2 लिख दीजे, minus 2y equals to 4, तो 6 minus 2y equals to 4, तो minus 2y equals to 4, ये plus का इधर आके minus को गया, तो याँगे minus का 2, minus minus cancel हो गया, तो y कितना आ गया? 2 upon 2, that is 1 आ गया, right friends? अब एक और point ही गाला है, अगर में y, y अधर 1 लखती हूँ, तो 2 आ रहा है, right? अब x की ही value देखते हैं, दूसरी क्या रख सकते हैं, x की value अगर 3 रखेंगे, तो ये 9 हो जाएगा, 9 इधर आएगा, तो 5 बज जाएगा, तो फिर upon में आ जाएगी, तो 3 नहीं रख सकते हैं, अगर 4 रखते हैं, तो देखें, 4 रख सकते हैं, x की value, अगर 3 इन्टू 4, माइनस का 2y इकोल्स तो 4, तो यहागे 12 माइनस 2y इकोल्स तो 4 माइनस 12, तो माइनस 8, माइनस से माइनस कैंसल हो गए, y इकोल्स तो 8 अपॉन 2, तो हमने x की value 4 रखी, तो y की भी value 4 आ गए, right? अब यह देखिए, यहाँ पर, अगर x अगर मैं 0 रखती हूँ, तो 0 प्लस y इकोल्स तो 3, तो y की value इतनी आगई? 3 आगई, अगर मैं y 0 रखती हूँ, तो x, y 0 रखा है, x प्लस 0 इकोल्स तो 3, तो x कितना आगया? 3 आगया, अगर मैं y 1 रखती हूँ, तो देखिए y अगर मैंने 1 रखा तो x plus 1 equals to 3 तो x कितना आ गया? 3 minus 1 that is 2 राइट friends? Now let's plot the graph यह आ गया हमारा y-axis और यह आ गया हमारी x-axis राइट friends? नाओ यह हमारा x positive y positive y negative x negative राइट friends? तो देखिए यह आया है 2 4 6 8 positive है यह भी तो इसलिए plus की हैंगे 2 4 6 8 minus 2 minus 4 minus 6 minus 8 minus 2 minus 4 minus 6 minus 8 first line first line block कर रहे है देखिए x 0 है तो y minus 2 है x 0 ही है हुआ y minus 2 minus का y नीचे की दरव है तो this is the point यह आ गया point यहां लिख दीजे 0 and minus 2 now x 2 and y 1 है x 2 positive इधर y positive भी उपर की तरफ y 1 है तो 0 और 2 के बीच वाला point this is the point तो यह आ गया 2 and 1 next x 4 y भी 4 यह इधर से गया और यह इधर से गया जहां मीट की है वो यह वाला point हुआ दोनो 4 and 4 अब जोइन कर देते हैं देखिये थोड़ी बड़ी सी line कीचेगा क्योंकि हमें intersection point बताना है राइट फ्रेंज now next line next line करेंगे next line is x 0 and y 3 x यहाँ 0 है और y 3 this is the point तो यह क्या हो गया 0 and 3 y 0 x 3 this is the point 3 यहाँ है यह x 3 and y 0 next x 2 and y 1 यह वाला point right friends तो इन तीनों को जोइन कर देंगे intersection इस point पर हो रहा है यह वही point है जो दोनों में common है 2 and 1 and 2 and 1 तो answer को क्या हुआ this is the point तो यह आप नीचे लिख सकते है कहां पर intersection हो रहा है तो point is 2 and 1 answer जिसमें x की वालू 2 है and y की वालू 1 है thank you if you understand the step by step solution of this video please subscribe my channel on maths and share it with your friends thank you